रात का वक्त, हाफ लॉंग स्टेशन, वो कर रहा था इंतजार, आने वाली थी ट्रेन, पर चली आई बारेश, बच्चों की तरह खिरती हुए, आसमान का सीना चीरती हुए, हवा में पेड़े से चूम रहे थे, जैसे अपना होश को बेटे हूँ, तीन की छते मस्ती में आपके पास माचिस होगी क्या, हवा के जोके ने उस अजनबी के सर से कपड़ा उड़ा के उसके कंदे पर किरा दिया, लड़की, काली गहरी पर चोटी सी आँखे, उचे उठे हुए गाल, चिप्टी सी नाँख, जैसे चल्दबासी में लगा दे गई, सुनेरी लड़की पर नजर पड़ते ही उसने तेक या उसको उठाकर बदमाशों से बचाकर गोड़े पर ले जएगा, तोरू, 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 पर नाँख, आपको आदमी समझकर आपसे माचिस मांग ली, उसका चवाब, कुछ नहीं, सिर्फ एक नजर, जदू परी मुस्कुराती क्यों नहीं कुछ पूछती क्यों नहीं सिगरेट सारी अच्छानक जैसे मौती बिखरकाया वो बोली चाय या फूल वाले डिजाइन के गलास में करम चाया लिये में तेजी से दोड़ा बस इतनी कि चाय किरने नफा है लेकिन ट्रेन यह से चूटे से से शेशन पर रुपना उसकी पेज़त देव उसने सीड़ी बचा दी मैंने ट्रेन को देखा मुझे यह नहीं मालूम था कि यह मेरी ट्रेन है यह उसकी ट्रेन है गाड ने लाल जंडी के साथ साथ हरी चंडी पी दिखा दी मैं ट्रेन की तरफ भागा ट्रेन चली गई वो भी चली गई होई